अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जैसे कि Ramzan स्टार्ट हो गए हैं तो हमें Iftar m banaye के लिए रोज़ अलग अलग आइटम सोचना होता है कि आज हम क्या बनाएं, और उसमें हम सबका फेवरेट एक चीज़ होती है जो कि है kabab, चाहे chicken kabab हो या मटन kabab हो। इसलिए आज मैं आप सबके साथ kabab की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि चिकन से बनाने वाली हूँ, और इसमें मैं कुछ नए इंग्रेडिएंट्स ऐड कर रही हूँ जिसकी वजह से ये बहुत लजीज बनने वाला है। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं ले रही हूँ दो मीडियम साइज़ के प्याज और आठ से दस हरी मिर्चें। इनको हमें क्रश करना है तो मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी और फिर क्रशर में डाल के अच्छे से बारीक सा क्रश कर लूँगी। ये परफेक्ट क्रश हो गया है। अब मैं ले रही हूँ चिकन, 700 ग्राम बोनलेस चिकन लेना है फ्रेंड्स। उसको हमें मिक्सर में बारीक कीमे की तरह पीसना है, बहुत बारीक नहीं करना है, जैसे कीमा होता है बिल्कुल उतना ही। चिकन के कीमे में हमें शामिल करना है अदरक लहसुन का क्रश वन एंड हाफ टेबल स्पून, ज़ीरा पाउडर वन टेबल स्पून, काली मिर्च पाउडर हाफ टेबल स्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टेबल स्पून, हल्दी powder half tablespoon, chilli flakes one tablespoon, kabab का मसाला टू टेबल स्पून। ये इजीली मार्केट में अवेलेबल है, आप मार्केट में बोलिएगा kabab मसाला चाहिए, मिल जाएगा। नमक स्वाद अनुसार डालिए। उसके बाद हमने जो प्याज और मिर्ची का क्रश किया था वो डालिए। अब हमें डालना है फ्रेंड ब्रेड, लेकिन ब्रेड को हमें ऐसे ही नहीं डालना है, उसको पहले हम गीला कर लेंगे। गीला करने के बाद उसका पानी अच्छे से निचोड़ लेना है, पानी ताकि बिल्कुल ना रहे उसमें, ताकि ये सॉफ्ट हो जाए ब्रेड, इसलिए हम ये कर रहे हैं। और फिर उसे डालना है हमें। उसके बाद हम इसमें अंडे डालेंगे। अंडे मैंने दो लिए हैं। अब इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम ताकि सभी इंग्रेडिएंट्स आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद इसमें हमें नींबू का रस डालना है, एक नींबू का रस। मैंने पूरा एक नींबू का रस इसमें डाल लिया है। उसके बाद हमें ध्यान से इसकी बीजें निकाल लेनी है फ्रेंड्स, क्योंकि वो kabab में आ जाएंगे तो दांतों में आएगा, खाने में तो अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पुदीना और कोरिएंडर, कोतमीर। इनको छोटा-छोटा बारीक कट कर लेना है, उसके बाद डाल देना है हमें। लगभग अंदाजे से एक मुट्ठी पुदीना और एक मुट्ठी कोतमीर हमें डालनी है और उसको भी अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मिक्सचर जो हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इसके बनाने जा रहे हैं kabab. फ्रेंड्स, kabab बनाने से पहले हाथों में अच्छी तरह से तेल लगा लीजिएगा।
क्योंकि जो kabab है इसमें काफ़ी मसाले हैं जो कि तीखे होते हैं और किसी किसी को हाथ में जलन देते हैं वो मसाले। तो अगर आप तेल अच्छी तरह से लगाएंगे तो मसालों का जो रख है वो अपने आपके हाथ जो है वो अब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे, तो आपके हाथों में अंगार या जलन नहीं होगी। तो तेल कभी भी kabab या किसी भी तरह के पकौड़े बनाने से पहले हाथ में लगा लिया करिए। तो मैंने ये छोटे छोटे साइज़ के kabab बनाए हैं। आप चाहो तो किसी भी शेप में बना सकते हो, बड़े साइज़ के बना सकते हो, ये बिल्कुल आपके ऊपर है। तो मैंने ये छोटे छोटे साइज़ के बनाए हैं। अब मैं इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। मैं इसको शैलो फ्राई कर रही हूँ, बहुत मतलब बहुत कम तेल नहीं डाला है और ना ही बहुत ज़्यादा डाला है, जस्ट इतना कि आधा kabab उसमें डिप हो जाए। उसके बाद मैं पलटते पलटते इनको अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, एक टिप्स, ये वाले जो kabab है, जो मैंने छोटे kabab बनाई हैं, इसको अगर आप तवे पे फ्राई करते हो तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। फ़िलहाल मेरे पास वो तवा अवेलेबल नहीं था जो लोहे का होता है जिसके ऊपर हम इसे फ्राई कर सके, इसलिए मैं कढ़ाई में कर रही हूँ। अगर आपके पास है, आप एक बार ट्राई करिएगा। kabab को थोड़ा पतला रखिएगा और तवे पे फ्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स, आपको उसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए हमारे kabab जो है फ्राई होके रेडी हो गए हैं। अब इसमें मैं एक ट्विस्ट आपको बताने जा रही हूँ फ्रेंड्स, थोड़ा अलग, जिसकी वजह से kabab का टेस्ट और भी इन्हांस हो जाएगा। कभी-कभी kabab जो है वो रूखे सूखे लगते हैं खाने में, तो इसको अगर हम इस तरह से फ्राई करेंगे जो मैं आपको बताने जा रही हूँ तो उसमें रूखापन नहीं रहेगा। उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, पैन में थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ। इसमें हम डालेंगे प्याज। एक मैंने छोटे साइज़ का प्याज ली हूँ, उसके इस तरह से छोटा कट करके इसको हमें डालना है और फ्राई करना है। साथ ही में इसमें मैं ऐड करूँगी हरी मिर्चें। हरी मिर्च चार से पाँच हरी मिर्चें, उसको मैंने बीच से कट कर ली हूँ और एक छोटे साइज़ का टमाटर, उसको छोटा-छोटा कट कर लिया है। इन सबको अच्छी तरह से चला लेंगे, फ्राई करेंगे। इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। फ्रेंड्स, मैं ले रही हूँ ब्लैक सॉल्ट, काला नमक। आपके पास जो भी है वो डाल लीजिए स्वाद अनुसार। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून, आधा छोटा चम्मच। इन सबको अच्छे से चलाने के बाद इसमें हम अपने kabab जो फ्राई किए हुए हैं वो ऐड कर लेंगे और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लगभग 10 सेकेंड तक के इसको मिक्स करना है और हाँ, इस पॉइंट पे हमें गैस का फ्लेम सिम करना है फ्रेंड्स। 10 सेकेंड मिक्स करने के बाद हमें नींबू का रस इसमें डालना है, आधा नींबू का रस। ये देखिए, और नींबू का रस डालने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देना है फ्रेंड्स। नींबू का रस डालने के बाद हमें कोई भी चीज़ पकानी नहीं होती है। नींबू का रस डालने के बाद मैंने kabab को अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ। उसके बाद गार्निशिंग के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ कोतमीर, कोरिएंडर, धनिया पत्ती।
और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये जो मैंने ट्विस्ट आपको बताया फ्रेंड्स, ये एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, इससे kabab बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर आपने कभी नहीं खाया है तो एक बार तो ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग और लजीज रेसिपीज़ देखने के लिए मेरा चैनल फॉलो करिए। Thank you for watching, bye.